आज के इस विडियो में हम आपको एक सरल और प्रभावशाली उपाय बताएंगे जो इस एका दशी पर करने से आपके भागे के द्वार खुल जाएंगे बरसों की निर्धंता दूर हो जाएगी भगवान विश्णू और मा लक्ष्मी आपके उपर असीम कृपा बरसाएंगे धंधान्य सुक्समर्दि से आपकी जोली भर देंगे दोस्तों तुलसी तो सब लगाते हैं लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं इसलिए तुलसी के नीचे बांध है ये चीज मा तुलसी का मिलता है धेर सारा आशिरवाद माता लक्ष्मी होती है आकर्षित घर में नहीं आते कष्ट दोस्तों तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लापकारी है तुलसी के पौधे में देवी लक्षमी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से ही लाब अवश्य मिलता है वेद पुराण में इसके बारे में विस्तार पूर्वग बताया गया है लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं तुलसी के नीचे ये चीज बांधने पर मात तुलसी का मिलता है आशीरवाद आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हगदार है लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज बांधना है जरूरी आगे बरने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वेडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा कमेंट बॉक्स में लिखे जै मां तुलसी, जै मां लक्ष्मी, मां की कृपा सदा आप पर आपके परिवार पर बनी रहें दोस्तों भारत वर्ष में ही नहीं संसार के लगभग अधिकांश देशों में तुलसी को पवित्रता की दृष्टी से देखा जाता है अनेक औशधिये गुणों से भरपूर तुलसी का धार्मिक महत्व भी है अनेक धार्मिक अनुष्ठानों और तांत्रिक प्रयोगों में इसका उप्योग होता है पुरानों में तुलसी को भगवान विश्णु की पत्नी होने का गौरव मिला है इसी कारण तुलसी जगजननी भी है परमात्मा के अनेक दुरलब वर्दानों में परिगनित तुलसी के विर्वे को अमरित का प्रतिरूप भी कहा गया है जहां तुलसी का पौधा लगा होता है वहां ब्रह्मा, विश्णु, शंकर यानि प्रिदेवों का निवास होता है और तुलसी की पूजा करने से महापातक भी उसी प्रकार नश्ट हो जाते है जैसे सूर्य के उदै होने पर अंधकार नश्ट हो जाता है शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है उस घर में सुख, शान्ती और सम्रिद्ध बनी रहती है भगवान विश्णु की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे जरूरी माना जाता है क्योंकि इसके बिना पूजा अपूर्ण मानी जाती है इनी कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा लगा हुआ जरूरी हो जाता है अगर आपके घर में भी तुलसी है तो सुख, शान्ती और सम्रिध्धि के लिए तुलसी मा को चुन्री अवश्य चड़ानी चाहिए अक्सर लोग जाने अंजाने में कई गलतियां कर देते हैं वे तुलसी का पौधा तो लगा लेते हैं लेकिन माता रानी को चुन्री नहीं उड़ाते जिसके कारण उन्हें फ़लों की प्राप्ति नहीं हो पाती हमेशा याद रहे माता तुलसी को चुन्री अवश्य चरहना चाहिए तुलसी पर चुन्री जरूर बांधनी चाहिए तुलसी न केवल एक पौधा है बलकि ये हमारे मां के समान है कई घरों में तुलसी को चुन्री उड़ा कर रखा जाता है लेकिन इसका ध्यान कुछ लोग ही रखते हैं आमतोर पर लोग तुलसी को लाल रंग की चुन्री चढ़ाते हैं लेकिन लाल मंगल का रंग है और तुलसी का कारक बुध है बुद्ध और मंगल मित्र नहीं है बुद्ध के अन्कूल ग्रह शुक्र और शनी है इसलिए तुलसी जी को सफेद, चमकीली, नीली चुनरी चड़ाना शुब होता है कई लोग ये भी गलती यहां करते है तुलसी के चुनरी काफी तुरानी हो जाती है या फट जाती है लेकिन एकादशी या पिर अन्य कोई शुब दिवस पर तुलसी की चुनरी लोग बदल लेते हैं लेकिन आपको ना केवल त्योहारों पर चुनरी बदलनी चाहिए बलकि साफ सुत्री चुनरी माह तुलसी को हमेशा ओढ़ानी चाहिए बगैर चुनरी के माह अच्छी नहीं लगती तुलसी माह नाराज होती है और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती है तुलसी में कई दिव्यशक्तियां विराजमान है जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं तो उन्हें कभी कष्ट नहीं आते होती है स्वर्ग की प्राप्ति मां बद्धी प्रसन होती है शालिग्राम और तुलसी का विवाह करने से सारे अभाव, कलह, पाप, दोक और रोक दूर हो जाते हैं दोस्तों तुलसी के पास ये चीज कभी न रखे तुलसी मा होती है क्रोधित जहां तुलसी का पौधा होता है वहां आपको अपने मुख से कड़वे बोल नहीं बोलने चाहिए इसके आसपास जूते, चपल, जाद्धू पोछा रखना भी पाप माना जाता है तुलसी के आसपास थूंकना भी घोर अनर्थ कारी माना जाता है तुलसी के पास जल से भरा हुआ पातर नहीं रखना चाहिए साथ ही तुलसी में दीपक जलाने के बाद दीपक को वहां से हटा देना चाहिए क्योंकि तुलसी के नीचे बुजा हुआ दीपक रखना अशुभ माना गया है तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश की प्रतिमान नहीं रखनी चाहिए तुलसी के गमले में कोई अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए तुलसी का पौधा जहां भी हो वहाँ पर सदैव साफ सवाई होनी चाहिए तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाने चाहिए तुलसी का पत्ता नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए माता क्रोधित होती है तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाते हैं तो उन्हें कूडे में नहीं डालना चाहिए पानी में या मिटी में दबा देना चाहिए तुलसी का पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही रविवार को पूजा करनी चाहिए बाकी हर दिन तुलसी की सुबह पूजा करनी चाहिए और शाम के वक्त दीपक जला देना चाहिए अक्सर महिला इसनान के बाद खुरे बाल में ही तुलसी को जल दिती है तुलसी को भगवान से सबसुहागन रहने का वरदान मिला है ऐसे में सौभागे में वरद्धी के लिए बालों को बांध कर और मांग में सिंदूर लगा कर तुलसी में जलर्पित करना चाहिए दोस्तों चाहे मर जाना लेकिन भूल कर भी ऐसी तुलसी कभी घर में मत लगाना दोस्तों कभी भी गंदी मिट्टी में तुलसी का पौधा मत लगाना इससे नकारात्मक उर्जा का साया प्रवेश करता है और माता तुलसी नाराज हो जाती है घर में सूखी तुलसी नहीं रखी जाती इससे अकाल मृत्यू का खत्रा बना रहता है घर की सुख समर्द्य सब खत्म हो जाती है घर में सूखी तुलसी होने से माता लक्ष्मी कभी वास नहीं करती चाहे कुछ भी हो जाए अगर आपकी तुलसी सुख गई है तो इससे ये पता चलता है कि आने वाले समय में आपका बहुत बुरा समय आ सकता है शास्त्रों में बताया जाता है कि सूखी तुलसी घर में लगाने पर मात तुलसी का अपमान माना गया है ऐसे घर से हमेशा हमेशा के लिए तुलसी माता क्रोधित रहती है दोस्तों मासिक धर्म में किसी भी पौधे में पानी नहीं डालना चाहिए खास कर तुलसी में तो भूल कर भी नहीं डालना चाहिए ऐसा करने से तुलसी का पौधा सूख सकता है और घर की सुख शांती सब भंग हो सकती है तुलसी के पौधे में नियमित साफ सफाई करनी चाहिए तुलसी के पौधे में केमिकल नहीं डालना चाहिए तुलसी में हमेशा खाद्य पदार्थ या कंपोस्ट ही डालना चाहिए दोस्तों तुलसी के पौधे में जहल देते समय पैरों में चप्पल नहीं होनी चाहिए और वो जल आपके पैरों में नहीं गिरना चाहिए इस सिधन हानी का खत्रा बना रहता है और व्यक्ति को पाप लगता है तुलसी माता के नियमित दर्शन करने से व्यक्ति को स्वर्ग की प्राप्ती होती है और सकारात्मक्ता का संचार पूरे घर परिवार पर बना रहता है दोस्तों तुलसी के पत्ते को नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए खास कर तुलसी के पत्ते को नाखून से तोड़ने पर व्यक्ति को बिमारी लगती है उल्टा घर में बिमारियां प्रवेश करती है दोस्तों तुलसी का पौधा हमेशा घर के बीचो बीच में लगाना चाहिए इसे बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना गया है तुलसी का पौधा घर में लाने से पहले हमेशा याद रहे बुए भाव से घर में नहीं लगाना चाहिए अर्थात लालच में आकर तुलसी का पौधा कभी घर में नहीं नहीं लगाना चाहिए इससे माता लक्ष्मी नाराज हो जाती है दोस्तों अगर आपके घर में एक से ज्यादा तुलसी के पौधे निकल आए तो आप अपने पडोसियों में किसी को दे सकते हैं शास्त्रों में कहा जाता है कि एक से ज्यादा तुलसी जब घर में निकल आती है तो वो बहुत ही शुभ माना गया है ये साक्षात माता लक्ष्मी के आने के संकेत माने जाते हैं देवी लक्ष्मी आपसे बहुत खुश है तुलसी के पौधों को विशम संख्या में रखना चाहिए जैसे 3, 5, 7 आदी तुलसी में कभी शिवलिंग को नहीं रखना चाहिए गणेश की प्रतिमा भी तुलसी में नहीं रखनी चाहिए इससे उल्टा घर में विनाश होता है नियमित तुलसी में दीपक जलाने से कई करोड़ों पुन्य व्यक्ति को प्राप्त हो जाते है और व्यक्ति स्वर्ग की प्राप्ति कर लेता है दोस्तों होता है घोर अनर्थ ऐसे पौधे लगा कर मा तुलसी नारास हो जाती है घर में तुलसी के पास इन पौधों को कभी नहीं लगाना चाहिए ये पौधे अशुब होने के साथ साथ पूरे घर का विनाश भी करते है मा तुलसी होती है प्रोधित आज ही इन पौधों को घर से बाहर करें दोस्तों यकीन मनें हम आपको शास्त्रों के अनुसार बता रहे हैं कि वो पौधा कोई और नहीं बल्कि नागफनी का पौधा है जी हाँ नागफनी का पौधा तो आपने जरूर देखा होगा आपको बता दें आप ऐसे कई घरों को देख सकते हैं जहां पर नागफनी का पौधा कभी नहीं होता है, क्योंकि ये पौधा नकारात्मक उर्जा का संचार करता है. शास्त्रों के अनुसार पुराणों में बताया जाता है, कि जो पौधा हरी भरी कलियों की उत्पत्ति ना करके, काटे की उत्पत्ती करता हो जिसमें पत्तियाना के बराबर हो ऐसे पौधों को घर में कभी नहीं लगाना चाहिए खास तोर से बताया जाता है कि किसी भी धार्मिक स्थल पर नागफनी का पौधा नहीं लगाना चाहिए खासकर बाद जब तुलसी के पौधी की आती है तो घर में कभी भी तुलसी के पास नागफनी का पौधा कभी नहीं लगाना चाहिए ये नकारात्मक उर्जा का संचार बहुत तेजी से करता है माता तुलसी के साथ-साथ महालक्ष्मी भी ऐसे घर में वास नहीं करती जाता है कि अगर माता तुलसी के साथ साथ महालक्ष्मी की कृपा भी जो व्यक्ति पाना चाहता है तो तुलसी के पौधे के पास केले का पौधा जरूर लगाना चाहिए इसे सर्वश्रेष्ट और मंगलकारी माना जाता है इससे महालक्ष्मी के साथ साथ विश्नु की कृप दोस्तो तुलसी का पौधा घर में है तो उसके साथ शालिग्राम को जरूर रखें वरना बुरा समय आपको घेर सकता है शालिग्राम भगवान विश्णु का निराकार रूप माना जाता है ये काले रंग का पत्थर होता है जिसे विलक्षन और मूलेवान माना जाता है इसे बहुत सहेज कर रखना जाहिए मान्यता है कि इसमें अल्प मात्रा में स्वर्ण भी होता है शालिग्राम के पत्थर नेपाल में बहने वाली गंड़ की नदी में पाए जाते हैं और जीजगर में तुलसी के साथ शालिग्राम को भी रखा जाता है उस घर में विश्णु के भी व्यक्ति विमारी से पीड़ित नहीं होता तरक्की आपके कदम चूंती है पुरानों में यहां तक कहा गया है कि जिस घर में शालिग्राम हो वो घर समस्त तीर्थों से भी श्रेष्ठ हैं इनके दर्शन और पूजन से समस्त भोगों का सुख मिलता है स्वयम्भू होने के कारण इनकी प्राण प्रतिष्ठा की आवश्यक्ता नहीं होती यदि इसे घर में तुलसी के पौधे के नीचे रखकर पूजा की जाती है तो घर में भगवान विश्नु और मां लक्ष्मी का वास होता है ऐसे घर में कभी भी पैसों से संबंधित कोई समस्या नहीं रहत चर्णामृत ग्रहन करने के बाद बहुत से लोग सिर पर हाथ फेरते हैं लेकिन शास्त्री अमतानुसार ऐसा नहीं करना चाहिए इससे नकारात्मक प्रभाव बढ़ता है चर्णामृत हमेशा दाएं हाथ से लेना चाहिए और श्रग्धा भक्ति पूर्वक मन को शांत भब्रद होता है जीज घर में शालिग्राम का नित्य पूजन होता है उसमें वास्तु और बाधाएं अपने आप खत्म हो जाती है यदि आप घर में असली शालिग्राम ले आए हैं लेकिन उसकी ठीक से नियम से देख भाल नहीं कर पा रहे हैं तो इसका उल्टा पूजन करने से अगले पिछले सभी जन्मों के पाप नश्ठ हो जाते हैं उनके पूजन में आचार विचार की शुद्धता का विशेश ध्यान रखा जाता है आज के लिए बस इतना ही कमें जैमा दुलसी जैमा लक्ष्मी जरूर लिख देना दोस्तों अगर आपको ये व knowledgeable video आपको सबसे पहले मिलें